Jawan से लीक हुआ शाहरुख खान का लुक, ट्विटर पर कंगना और उर्फी के बीच छिड़ी जंग, नई नवेली दुल्हन अथिया हुई ट्रोल। डालिए इस हफ्ते की दस कंट्रोवर्शियल न्यूज पर एक नजर। एटली कुमार की फिल्म जवान के आखिरी स्केड्यूल की शूटिंग शुरू हो गई है। शाहरुख मुंबई में फिल्म जवान की शूटिंग कर रहे हैं। अब हाल ही में जवान के सेट से शाहरुख खान का लुक लीक हुआ है, जिसके लोग जमकर तारीफ कर रहे हैं। पठान के बिग सक्सेस के बाद Deepika Padukone गेटी गैलेक्सी में पहुंची। इस दौरान वो फैंस से अपना चेहरा छुपाती नजर आई, जिसके बाद लोग उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। फिल्म प्रोड्यूसर प्रिया गुप्ता के एक ट्वीट पर रीट्वीट करते हुए कंगना रनौत ने लिखा कि इस देश ने खान को सिर्फ प्यार दिया है, जिस पर उर्फी जावेद ने रिएक्ट करते हुए कंगना पर निशाना साधा। डालिए दोनों के ट्वीट्स पर एक नजर। अमृता अरोड़ा की बर्थडे पार्टी में मलाइका बॉयफ्रेंड अर्जुन कपूर के साथ नजर आई, जिसका वीडियो सामने आया है। वीडियो को देख लोग उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। कंगना रनौत ने एक बार फिर उर्फी को लेकर ट्वीट किया है। कंगना का ये रिएक्शन उर्फी के उस ट्वीट पर आया है, जहां उन्होंने कंगना की यूनिफॉर्म सिविल कोड वाले ट्वीट पर रिट्वीट किया था। क्या कहा है कंगना ने, डालिए एक नजर। शादी के बाद पहली बार अथिया शेट्टी पति के एल राहुल के साथ नजर आई। इस दौरान वो बेहद ही सिंपल लुक में दिखी, लेकिन लोगों को अथिया का ये लुक पसंद नहीं आया और उन्होंने अथिया को खरी खोटी सुना दी। कार्तिक आर्यन और कृति सैनन की फिल्म शहजादा की रिलीज डेट आगे बढ़ा दी गई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इसकी वजह पठान की सक्सेस को बताया जा रहा है। ये फिल्म पहले दस फरवरी को रिलीज होनी थी, लेकिन अब सत्रह फरवरी को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। ऑलमोस्ट प्यार विद डीजे मोहब्बत की स्पेशल स्क्रीनिंग में आर्यन खान नजर आए। इस दौरान उन्होंने मीडिया फोटोग्राफर को पूरी तरह से इग्नोर कर दिया, जिसका वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। आलिया भट्ट और वरुण धवन ने बॉयकॉट ट्रेंड और पठान की बिग सक्सेस पर बड़ा बयान दिया है। क्या कुछ कहा है उन्होंने, आप खुद ही सुन लीजिए।
I don't think we have so much aggression in us like that. I think we are very grateful to be working and uh, living our dream on a day-to-day basis. And um, we believe that We belong to the audience. So the audience can say whatever they want about us. As long as we're entertaining them, we'll do our very best. That's it. And yeah, we feel very, very happy as an industry that a film like Pathaan is not just a blockbuster, possibly the biggest blockbuster of Indian cinema. I think everybody should definitely clap for that once.
Karnataka में आयोजित एक महोत्सव में कॉन्सर्ट के दौरान कैलाश खेर पर एक शख्स ने बोतल से हमला किया। बताया जा रहा है कि वो शख्स कन्नड़ गाना गाने के लिए कह रहा था, लेकिन जब कैलाश खेर तक उसकी बात नहीं पहुंची तो उसने बोतल से हमला कर दिया। जानकारी के मुताबिक हमलावर ने पुलिस को यही बयान दिया है।